हेलो एंड वेलकम व्यूवर्स क्या आपने कभी किसी ऐसी ट्रेन में सफर किया है जो महल की तर दिखती है सांदार बैड, कईत्रा का खाना और एक ऐसी यात्रा का अनभव जो जिन्दगी भर में सायद एक ही बार में मिल सके खेर हम बात कर रहे हैं गोल्डन चेरियट लग्जरी ट्रेन की इस लग्जरी ट्रेन की सुरुवात साल 2008 मनुवी और इसकी सुरुवात IRCTC और करनाटक विभाग ने मिल कर किती गोल्डन चेरियट का अर्थ होता है सोने का रत जैसा इसका नाम वैसी ही इसमें सुविधाई मी हैं यह केवल भारत के ही नहीं बलकि दुनिया की सबसे आलिसान ट्रेनों में सुमार है दा गोल्डन चेरियट ट्रेन को भारतिय रेलवे और करनाटक सरकार संयुक्तिय रूप से चलाती है यह ट्रेन दक्सिन भारत के करनाटक, केरल, तर्मिनाडू, पुंडुचरी और गोवा के दर्सन कराती है लेकिन इस ट्रेन के रफ्तार पर साल 2017 में ब्रेक लग गया था कए कारणों की वज़े से इस ट्रेन का संचानल पूरी तरह से बंद कर दिया गया था लेकिन पर्याटकू की पसंद रही गोल्डन चैरियट लक्जरी ट्रेन एक बार फिर लोगों को लक्जरी का एहसास दिलाने के लिए तैयार है अपनी पहली दोर की यात्रा कारिकम दा प्राइड ओफ करनाटक में ये ट्रेन, बांदिपूर नेशनल पार्क, मैसूर, हैली बीडू, चिक मंगलूर के साथ साथ गोवा को 6 दिन और 7 रातों में पूरा करती है दोस्तों इससे पहले कि हम आपको उन पर्यटन इस्तलू के बारे में बताएं जिन में आप घुमने जा सकेंगे आईए हम आपको ट्रेन के बारे में कुछ खास बाते बताते हैं दक्सिन भारत में चलने वाली ये लगजरी ट्रेन जो एतिहासिक, इस्ताफत्ति, रहस्य पूर्ण और जसनिय जगों का एक सांथ अनुबव गराती है ट्रेन में 16 कोच है, सभी का नाम राजवन्सू के नाम पर रखा गया है जिनोंने सद्यों से दक्सिन भारत पर सासन किया था हर कोच में 4 केविन होते हैं, जिन में 30 ट्विन बेट केविन और 13 डबल बेट केविन है और विशेश रूप से विकलांगों के लिए 1 केविन है इस नई ट्रेन में मुक्त वाइफाई और OTT स्टिमिंग सहीद कई और फैसिलिटीज भी है इसमें मुक्त वाइन, बियर, भारती और अंतरास्टिय वेंजन बिस सामिल है लगजरी ट्रेन में 11 पैसेंजर सैलून, दो डाइनिंग कार, एक बार लाउंज और एक मीनी जिम और इसपाबी है डाइनिंग कोज के इंटीर को हमपी और हाले बिड मंदिरु की तरब डिजाइन किया गया है दोस्तो इस ट्रेन का मिनिमम किराया लगभग 3 लाख रुपी और अधिक्तम किराया लगभग 5 लाख रुपी है वर्ल्ड ट्रेवल अवर्ड्स द्वारा इस ट्रेन को 2013 में एसिया की लीडिंग लगजरी ट्रेन के खिताब से नवाजा गया है कुल मिलाकर गोल्डियन चेरियट लगजरी ट्रेन आपको साही अनभव कराती है और दत्सिन भारत की समर्द, संस्कृति और विरासत की जलग भी देती है दोस्तो अब आपको गोल्डियन चेरियट लगजरी ट्रेन की गेस्ट कैरिज यानि कोज की सिक्विंस के बारे में बताते हैं जैसा कि हमने आपको बताया सभी गेस्ट कैरिज के नाम राजवन्सू के नाम पर रखे गए हैं जिन्होंने सद्यों से दक्सिन भारत पर सासन किया था गोल्डियन चेरियट लगजरी ट्रेन में सबसे पहले इंजन फिर उसके बाद जनरेटर कार फिर है पहला गेस्ट कैरिज बहमनी फिर है आदिल साहिद फिर आता है यदुकुल और फिर उसके बाद है विजय नगर और फिर है चालुकिय और इसके बाद है रास्ट कुट औ और फिर नेक्स्ट कोच में आरो की हेल्थ सेंटर, और फिर नेक्स्ट कोच में नर्पा का रेस्ट्रेंट, उसके बाद एक और कोच में रुची रेस्ट्रेंट है, और फिर आता है मदीरा दबार, और फिर आता है गेस्ट कैरिज सातवाहन, फिर है कदम, इसके बाद है गंग झाल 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 दोस्तों गोल्टन चैरियट लग्जिरी टेन की मैक्सिमम टेपेसिटी 44 सिलीपर्स केविन में 85 पैसेंजर्स की है दोस्तों अब आपको गोल्टन चैरियट लग्जिरी टेन की गेस्ट कैरिज यानि कोच में बने रूम के फीचर्स बताते हैं सेंटल एयर कंडिस्निंग है इन सूट बाथरूम विद डब्डूसी है रेंज अब ट्रॉले ट्रीज है कॉप्रिमेंटिव वाइफाई है टेलिविजन इच रूम यानि सभी कमदों में टीवी है होट एंड ओल्ड वाटर सप्लाई है बाथरूम से हैं दोस्तों प्रतेक के विल का साइज लगभग 68 स्कॉाइर फिट यानि 6 स्कॉाइर मीटर होता है दोस्तों अब आपको गोल्डन चेरियट लग्जरी ट्रेन के आरोग ये हैल्टर सेंटर के बारे में बताते हैं आरोग में दो इस्पार टेबिल्स के साथ एक एकसरसाइज रूम भी है जिसमें मौडर्न फिटनेस मशीन लगे वी हैं यहाँ पर आपको टेडिसनल इंडियन और मौडर्न मसाज थेरपीज की फैसरेटी भी मिलती है आरोग इस्पार और फिटनेस सेंटर आधुनिक एकसरसाइज मशीनों के साथ पारंपरिक आर्यूबेदिक इस्पार उपचारों को भी जोड़ती है दोस्तो गोल्डन चैरियक लग्जरी टेन में दो रेस्टरों भी हैं रूची और नलपा का जो भातियो विकल्पो की एक सिकला के साथ साथ दुनिया भर से मनोरम भोजन को परुस्ते हैं दोस्तों, गोल्डन चेडियोट लगेरी ट्रेन में मदीरा की नाम से एक कोच में बार बनाए गया है मदीरा, बार वाइन, बियर और इस पिट का सबसे अच्छा विकल पर बेस करता है दोस्तों, अब आपको गोल्डन चेडियोट लगेरी ट्रेन के टूर पैकेज के बारे में बताते हैं इसमें तीन टैडियोट के टूर पैकेजेज हैं पहला है प्राइड ओफ करनाटका यानि करनाटक की सान जिसमें 6 nights, 7 days का आइटियोट प्रोगाम यानि यात्रा करिकम होता है जिसमें गोल्डन चेडियोट लगेरी ट्रेन, बैंगलरू से बांधिपूर, मैसूर, हलेविडू, चिकमंगलूर, हमपी, अग्दकल, एहोल, गोवा और फिर वापस बैंगलरू साथ दिन के बाद पहुँच जाती है जिसमें गोल्डन चेडियोट लगेरी ट्रेन, यानि यात्रा करिकम होता है जिसमें गोल्डन चेडियोट लगेरी ट्रेन, बैंगलरू, मैसूर, हमपी, महाबलिप्रम, तंजावूर, चेतिनाद, कोचीन, कुमार कोम और फिर वापस बैंगलरू पहुच जाती है जाती है दोस्तों अब आपको Golden Chariot Luxury Train Tour Package के टेरिफ के बारे में बताते हैं Pride of Karnatka 6 Nights 7 Days में Deluxe Cabin के लगबग 4,14,750 रुपे और Single Supplement के लिए लगबग 3,11,260 रुपे Glimpse of Karnatka 3 Nights 4 Days में Deluxe Cabin के लिए लगबग 2,77,000 रुपे और Single Supplement के लिए 1,77,750 रुपे Jewels of South 6 Nights 7 Days में Deluxe Cabin के लिए लगबग 4,14,750 रुपे और Single Supplement के लिए लगबग 3,11,260 रुपे चार्च के जाते हैं दोस्तो Golden Chariot Luxury Train के टैरिफ यानि किराय को हर दो मेहने में revise किया जाता है यानि कि इसके किराय में बदलाओ हमेशा होता रहता है और इसमें समय समय पर discount offers भी दिये जाते हैं दोस्तो Golden Chariot Luxury Train की online booking आप goldenchariot.org या फिर IRCTC की official website irctc.co.inpa से कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आप Golden Chariot Luxury Train में टूर का प्लान करते हैं तो यही आसा करते हैं कि यह information आप के लिए काफी helpful होगी इसके अलावा आपको कोई doubt है या आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमसे comment section में comment करके पूछ सकते हैं ऐसे ही entertaining और informative वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे channel को कीज़े subscribe साथ में bell आकर दबाने के साथ all notification पर click जरू करें वीडियो को ज़्यादा अदा share और like करें क्योंकि आपके एक like से हमें motivation मिलता है कि आपके लिए ऐसे ही informative वीडियो जरू करें इस वीडियो को like से जरू करें इसके साथ आप हमारे facebook पेज और instagram में हमें follow जरू करें और हमें support करें golden chariot में check-in करें और हो जाए relaxed refresh recharge आज के एपिसोड बस इतना ही एक नए informative वीडियो के साथ फिर्म लेंगे तब तक के लिए bye bye take care thanks for watching